जब आप तंदुरुस्त होती हैं अक्सर आप बाल कभी भी धो लेते हो, लेकिन कई महिलाओं को बाल धोना, हेयर वॉश करना, खासकर उन महिलाओं को किस वक्त करना चाहिए किस वक्त नहीं करना चाहिए, हिदायत दी जाती है जब वो गर्भावस्था के लिए प्लान कर रही होती हैं। तो ऐसा दो टाइम होता है जब ये बोला जाता है कि जो लंबे समय से गर्भावस्था के लिए प्लान कर रही हूँ उनको इन दो टाइमों में बिल्कुल भी हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। इसके अपने अलग-अलग नुकसान होते हैं। जैसे कि पहली बार तब जब आपके पीरियड्स चल रहे होते हैं, आप मासिक धर्म में होते हो और पीरियड्स के उन शुरुआती पहले से लेके चौथे दिन तक आपको हेयर वॉश नहीं करना होता है, क्योंकि उस वक्त आपका बॉडी नेचुरली जो है वो कूल होते रहता है। लेकिन जब आप हेयर वॉश कर लेते हो तो आपकी बॉडी का टेम्परेचर अप डाउन हो जाता है, तो इस वजह से पीरियड्स के समय हेयर वॉश करने को मना किया जाता है। ये पहले से ही चला आ रहा है, प्राचीन काल से ही चला आ रहा है। दूसरा समय होता है आपके IMPLANTATION का समय, उसके बीच में आप हेयर वॉश कर सकते हो। पीरियड के पहले जब आपने कंसीव नहीं किया है तब हेयर वॉश कर सकते हो, लेकिन जब आपने कंसीव कर लिया है या फिर आपको पता भी नहीं कि ठीक है आपने कंसीव किया या नहीं किया है, लेकिन जब आपका IMPLANTATION का वक्त चलते रहता है, ओवुलेशन के बाद, ओवुलेशन में जब एग रिलीज़ होता है, एग फर्टाइल होता है, फिर वो जाइगोट एम्ब्रो ऐसी अपने रूप को बदलते रहता है, तो वो इम्प्लांट जब होने जाता है गर्भावस्था में, यानी कि गर्भाशय की दीवार में जब वो इम्प्लांट होने जाते रहता है, तो हेयर वॉश करने से कई बार गर्भाशय में संकुचन पैदा हो जाता है और इस वजह से वो इम्प्लांट ना होकर फिर वो पीरियड के माध्यम से बाहर निकल जाता है। तो इसलिए बोला जाता है कि IMPLANTATION के दौरान जो है आपको हेयर वॉश नहीं करना है। अब IMPLANTATION का वक्त क्या होता है, तो ओवुलेशन के छठे से लेके बारहवें दिन तक। कई बार आप इस वक्त हेयर वॉश नहीं करते हो, लेकिन कई बार गर्भ कमज़ोर होने की भी वजह से डेट के दिन के आसपास भी हेयर वॉश कर लेते हो तो फिर कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से गर्भ जो है यानी कि IMPLANTATION जो है वो फेल हो जाता है। तो आपको तब बोला जाता है कि आप कम से कम अपना डेट मिस होने दीजिए, एक आध दो दिन या पाँच दिन रुक जाइए, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए, या फिर जब आप गायनोकोलॉजिस्ट के पास जाते हो, ट्रीटमेंट लेना शुरू करते हो, तब आप हेयर वॉश कीजिए, तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, गर्भ जो है वो स्ट्रांग हो जाएगा, पक्का हो जाएगा। तो इसलिए इन दो समयों पे हेयर वॉश करने से महिलाओं को नुकसान ही होता है, पीरियड के समय और दूसरा आपके IMPLANTATION के समय में। तो हेयर वॉश करने से बचें। हेयर वॉश करने के बजाय आप कंधे से बाथ ले सकते हो, इसमें कोई परेशानी या फिर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। कंधे से कुछ दिनों तक आप बाथ ले सकते हो। हेयर वॉश करने की जगह पे आपको अपने रूट में बिल्कुल पानी नहीं देना है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए हैं तो आप तौलिया को भिगो कर बिल्कुल उनके लंबाई पे, रूट में नहीं, स्कैल्प में नहीं, आपको उनको लंबाई पे आप हल्का सा पोंछ सकते हो। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।